हॉस्पिटल की जो बाउंडरी थी उसके पीछे बैट के ये शराब पीना स्टार्ट कर देता है सोना गाची नाम से एक रेड लाइट एरिया है वहाँ पे जाने का ये प्लान करते है पुलिस जब ब्लूटूथ एरिपीस को इसके मॉबाइल के पास ले गई तो वह से करेक्ट हो जाता है फीमेल डेड बॉड़ी आई हुए होती है तो ये उसको यूज़ करके फिल्म बनाते है इसकी हिस्ट्री रही है फीमेल के साथ वाइलेंस करने की लडाई करने की बिना एफ़ायार दर्ज हुए ही पोस्ट मॉटम तक कर दिया जाता वेली का पास के सूना गाजी से स्वलकर्स को कॉलिज के अंदर लेके आते है कुछ लोगों की फोटो आई बाहर जिनके लिंक टीमसी से निकले ये पूरे हॉस्पिटल में अपना शिकार ढूंता है दिखिए जो कोलकता केस हुआ है इसकी वज़े से पूरे देश में बहुत जादा गुस्सा है 24 घंडे के अंदर एक्यूस जो था उसको भी पकड़ लिया गया CBI को भी केस ट्रांसफर कर दिया गया लेकिन ऐसी क्या चीजे सामने आ गए जिसकी वज़े से लोग अभी भी प्रोटेस्ट कर रहे है और ऐसी क्या सिचुएशन वहाँ पे बनी हुई है कि अथोरिटी ने साफ कह दिया कि हमने एक्यूस जो है उसको पकड़ लिया है तो फिर लोग इसको गैंक से क्यों जोड़ रहे है तो देखिए जो पूरा केस है जी जितना सिंपल लग रहा है उतना है नहीं इस वीडियो के अंदर मैंने कोशिच किये कि जो एक्शुल रूट कॉस है वो आपको समझ में है ताकि आप अपना ओपीनिन बना सके अभी आगे वीडियो के अंदर मैं डीटेस जो बताऊंगा वो मैंने हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट के जो ओर्डर्स है और इसके साथ साथ पोस्ट पॉर्टम की जो औरिजिनल कॉपी है वो सब आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा कुछ भी मैं अपने मन से मिले तो देखिए वेस्ट बेंगॉल के अंदर कोलकता में यहाँ पे लोकेटेड है आरजिकर मेडिकल कॉलेज और हॉस्पिटल अब यह जो कॉलेज है इस कॉलेज के अंदर साल 2016 का टाइम था और इस टाइम पे कॉलेज के अंदर एक कुग काम करता था जिसका नाम था संजे र ता अब एक दिन संजे रोग जो था वो काम करते करते बिना किसी को बता इस कॉलेज से गायव हो जाता और एक कुक गायव हो गया था जादा कुछ फरक पड़ा नहीं था तो किसी ने इस पर ध्यान भी नहीं दिया आगले तीन साल तक जो संजे रोग था उसका कुछ पता force का concept लेके आई थी जिसमें temporary basis पे पुलिस के support के लिए civic volunteer रखे जाने लगे जो पुलिस के अलग-अलग कामों में help करते थे और जितना ये काम करते थे उसकी ज़रूरत के इसाब से इनको पैसा दे दिया जाता था अंदर free में bed दिलवाके admission कराके उपरी कमाई बहुत होती थी तो हर corrupt civic volunteer जो था वो इसी cell में जाना चाहता था तो अपने आपको इस department में shift कराके daily basis पे गवर्मेंट hospital में जाने लगा और उपरी कमाई करने लगा तो shift होने के बाद ये जो आजिकल medical college था इसके अंदर इसका आना जाना बहुत regular हो गया कोई इसको रोक्ता टोक्ता नहीं था ये जाके वहाँ पे patients को free में जुगार लगा के beds बगरा दिलवाता था और पैसे बनाता था welfare cell में shift होने के बाद संजर ओय जो था वो कोलकता पोलिस की 4th battalion में आ गया था क्योंकि welfare cell इसके अंडरी आती है तो करीब एक साल के अंदर ही आरजिकल medical college के अंदर इसकी पकड़ बहुत अच्छी हो गई थी आना जाना तो पहले से था ही था इसका क्योंकि पहले इसने boxing उनसे पैसे लेके उनको civic volunteer भी बनवाता था अब देखें जैसे congress की student wing है NSUI ऐसी BJP की ABBP है ऐसे ही त्रिनमूल congress की student wing है त्रिनमूल चात्र परिशद जिसका काफी अच्छा influence है आरजिकर medical college की student union में और आरजिकर medical college के जो student elections होते है हर साल उसमें भी इनका बहुत अच्छा influence ह तो यह जो संजय था यह student wing के prominent leader जो थे उनकी भी बहुत चापलूसी करता था और उनसे इसने काफी अच्छे link बना लिये थे एक police welfare board होता है जिसमें 14 members की central committee होती है जिसमें police की family वगरा जो होती है उनके welfare के लिए काम होता है तो इसके link इतने strong हो गये थे कि इस welfare के अंदर इ हो है वहां के 6 police वालों का transfer में भी इसका बहुत बड़ा role रहा था और उस time बे जो issue अधर transfer वाला जिसमें Sanjay Roy का नाम आया था इसको Times of India ने भी report किया था लेकिर उसके बाद भी कुछ नहीं हुआ अब इसके साथ साथ same year यानि के 2020 में Sanjay Roy को hospital के अंदर रहने के लिए barrack भी मि आपने footage वगरा देखी होंगी news media में ASI दता जो थे वो भाग रहे थे और media उनका पीछा कर रहे थी तो इनकी भी inquiry हो रही है इस समय अभी आएंगे उस पर भी तो Sanjay Roy को daily 5 liter petrol मिलता था इसकी bike के लिए काम के इसाब से 12000 रुपे भी मिलते थे hospital में free bed वगरा के इसकी कमाई तो उपर से होई रही थी तो इसकी हर तरफ से इसके मज़े थे अब इसके एक साल बाद यानि के year 2021 में आर्जिकल hospital में एक बड़ा change होता है आर्जिकल college के अंद प्रिंस्पल बना के और जब यह प्रिंस्पल बने थे तो आजिकल college के अंदर ही 16 साल से deputy superintendent अक्तर अली जो थे उनका यह कहना था और यह चीज उन्होंने on record भी बोली थी कि उन्होंने observe कि यह civic volunteer संजर रॉय जो है यह प्रिंस्पल के बहुत close हो गया था उस time पे यही वो time थ इस time पे संजर रॉय जो था उसने अपने आसपास के लोगों पे influence बनाने के लिए अपनी बाइक के उपर कोलकता पुलिस लिखवा दिया था जबकि वो civic volunteer था और जो वो टी-शेट भी पहनता था उसके उपर भी इसने कोलकता पुलिस लिखवा लिया था उसके आसपास के लोग थे वो इसको पुलिस समझते थे उनको difference नहीं पता था civic volunteer और पुलिस force में और इस time पे इसका काफी अच्छा रूतबा था तो तब पार हो गई थी जब इसकी wife three month pregnant थी और इसके बाद भी इसको लात मार दी थी इसकी तवियत बहुत जादा खराब हो गई थी प्रिंस्पल जो थे आर्जिकल कॉलिज के उनका टाइम सही नहीं चल रहा था और जून 2023 में बात काफी जाद आगे बढ़ गई थी और लोगों ने स्टुडेंट्स ने जो स्टाफ थे उन्होंने ऐलिगेशन लगाना चालू कर दिये थे कि यह जो प्रिंस्पल है यह करप्ट है फिनेंशल फ्रॉड करें इसने human body के पार्ड की भी तसकरी कर यह इस तरीके की भी ऐलिगेशन लगाए गया और ऐसा सब कहें क्यों रहे थे इ संदीब घोश हैं इनके और कॉंट्रेक्टर के बीच में illegal activity हो रही है प्रिंस्पल संदीब घोश जो है इन्होंने कॉलेज के construction और renovation के काम में बहुत सारे पैसे का घपला किया और एक secret agreement भी साइन किया इन कॉंट्रेक्टर के साथ bidding process के लिए दूसरी चीज बोली गई कि आर इसके लिए BMW की अलग से sell होती है वो उसको उठाके ले जाती है और उसको manage करती है ताकि दुबारत से use ना हो ताकि HIV वगरा या फिर कोई और बीमारी हो किसी को तो वो ना फैल जा तो इसलिए BMW sell जो होता है process के तुरू इस biomedical waste को destroy करती है तो इस चीज में कहा गया कि यह जो principal बहुत डेंजरस है और इस पर action लेना चाहिए इसके बाद लोग जो थे वो बहुत जादा principal के पीछे पढ़ जाते हैं TV9 बांगला एक sting operation भी करता है वीडियो का लिंक मैंने description में लगा रखा है और जब बहुत जादा protest होने लगते हैं इसको लेके तो सिर्फ दो महीने administration start करती है इसमें कई सारी चीजों को लेके जो principal थे वो फास गये थे जैसे इसमें कहा गया कि NRS Medical College जो है उसकी और आर्जिकल 9,044 kg था जो की बहुत बड़ा difference था ऐसे हर college की जैसे digital skill lab बनाई जाती है तो आज इकल hospital की भी digital skill lab जो थी जब बनाई गई तो उसमें 2 करोड 97,36,000 रुपीज लगे और same digital skill lab Diamond Harper Medical College में 61,47,294 रुपीज में बनाई गई college के पुराने government employee, deputy superintendent अक्तर अली ने कहा कि ये क्या मज़ाग चल रहा इस time पे complain भी की इन्होंने, इन्होंने report भी submit की, SIT ने भी अपनी report बनाई, ये उस report की original copy है, आप pause करके पढ़ लेना, side में सारे evidence mention है और right में जो officials के observation थे, वो सारे mention है इसमें बांगलादेशी लोगों के भी कई नाम आए, सारे link आपको description में मिल जाएंगे और इसके बाद लोग खुल के principal के against में बोलने लगे, August 2023 में Kolkata police जो थी, उसने Dr. Sandeep Ghosh के ओपर under the prevention of corruption act, financial misconduct, multiple case register किये और जब कुछ होता नहीं है तो college के deputy superintendent अक्तर अली जो थे, वो principal के पीछे पढ़ गए, उन्होंने अलग से report बना बना के, anti-corruption department, vigilance department, healthcare department, सब को ये report भेजना चालू किया अक्तर अली ने ममताब अनर्जी को भी letter लिखा, और जब अक्तर अली मान नहीं रहे थे, बहुत जादा कर रहे थे, तो उल्टा उनका transfer हो गया college से, लेकिन कुछ टाइम बाद students ने ये का, कि principal उनके against बजाने की वज़े से, strike करने की वज़े से, उनको जान पूच के fail कर रह जाता है, original video आप search करो, तो आपको मिल जाएगी, principal को college के अंदर चलने के लिए bouncer रखना पड़ता था, तो अभी जो protest चलना है, उसमें ये वाले students भी हैं, जो पहले से ही खुश नहीं हैं से, तो आब आते है current situation में, तो इधर ये सारी चीए चल रही थी, ऐसा करते करते year आ था 2024, तो ऐसे ही मार्च 2024 में, यानि के इसी साल, एक औरत थी जिसका बेटा बहुत बिमार था, तो संजे रोय जो था, उसकी गलत नजर पड़ जाती है इसके उपर, वो इस औरत की मदद करता है, बेटे का इलाज करवाता है, दवाईयों तक के जो पैसे होते हैं, वो संज जादा खुश हो जाती है इससे, लेकिन उसके बाद संजे रोय क्या करता है, वो मेडिकल प्रिस्क्रिप्शन में से नंबर निकाल लेता है उस और उसको बैक टू बैक गंदे मैसेज और कॉल बगरा करने लगता है, यह जो मैं बता रहा हूँ, यह News 18 बंगला ने उस टाइ करनी पड़ती है, लालबदार में ही कॉलकाता पुलिस का हेड़कॉर्टर है, तो यह कंप्लेन आने के बाद, पुलिस जो है, वो संजे रोय को बुलाती है, पुलिस ने इसका call data record, CDR निकल वाया, और इसका mobile वगरा चेक किया, तो उसमें यह पकड़ा जाता है, यह सच में परिशान कर रहा था, जितनी भी call वगरा थी, सारी की सारी पुलिस ने trace कर ली थी, अब कायदे में तो इसके उपर IPC के तहट, harassment के charges लगने थे, criminal breach of trust वगरा यह दुनिया भर के charges लग सकते थे, in fact इसके जो civic volunteer की जो position थी, उससे भी इसको हटा देना चाहिए था, लेकिन पत इसी को भी hire करोगे, तो उसका criminal background नहीं होना चाहिए, कोई भी case नहीं होना चाहिए उसके उपर, लेकिन Sanjay Roy जो था, उसके उपर तो already उसकी wife ने domestic violence का case कर रखा था, उपर से ये वाला case भी हो गया था, उसके बाद भी इसको रखा गया, अब ये जो complain वगरा की थी इस ओरत इसका तो कुछ नहीं हो, लेकिन एक चीज़ ये होई थी, कि इस औरत को इसने दुबारा परिशान करना बंद कर दिया था, और ठीक इस incident के एक week बाद, Sanjay Roy के उपर एक और complain होती है, जिसमें इसने एक female doctor के साथ misbehave किया था, इससे बत्तमीजी की थी, तो कहने का मतलब यह ह इसी college से MD कर रही थी, second year में थी हो, actually MBBS करने के बाद, doctor 3 साल के लिए post graduation program, MD या फिर MS opt करते हैं, इनको resident doctor बोला जाता है, इंडिया के अंदर resident doctor जो होते हैं, उनकी हालत बहुत खराब है थी, उसे बहुत जादा काम कराया जाता है, एक तरह से hospital जो है, वो ही इनका resident मन जाता ह इसलिए इनको resident doctor बोला जाता है, तो ऐसे ही आज एकर college में ऐसे 300-400 से जादा resident doctor थे, और victim जो थी, जो यहां से अपनी MD कर रही थी, वो अपने माबाप की अकेली लड़की थी, parents जो थे इनके, इन्होंने अपनी बेटी को बहुत ही महनस से कमा के पढ़ाया था, father इनकी tailor थे तो financial condition में की कोई अच्छी नहीं थी, पूरी family जो थी, इस college से MD पूरे होने के इंदजार कर रही थी, क्योंकि second year में थी, तो बहुत कम time बचा था, ताकि जल्दी से doctor बन सकें, तो अब यहां से होता क्या है, कि August मंद का first week start हो चुका था, और 5th of August से 8th of August, इसी साल की मैं बा crime करने वाला था, तो इस दिन, यानि के 8th of August 2024 को दिन में संजे रोय जो था, वो hospital में आता है, एक patient का admission कराना था इसको, यह patient जो था, वो इसके ही जैसे civic volunteer था, उसके relation में आते थे, और जब यह hospital में आया था, इस patient के काम से, उसी time जो victim थी, उनको इसने follow भी गया था, CCTV footage से प कराता है, और patient की जो surgery थी, वो करीब एक बजे plan थी, तो यह वहीं पर रुखता है, अब इधर surgery start होती है, और यह उसी patient के relative, जो की इसका दोस्त था, और civic volunteer भी था, उसके साथ hospital की जो boundary थी, उसके पीछे बैट के, यह शराब पीना start कर देता है, अब जब शराब पीते पिते और जो बाहर औरते जा ले थी, उनको छेड़ता है, इसके बाद इसका दोस्त वापिस आता है, यह दोनों वहीं से थोड़ी दूर पे, चेटला एक दूसरा red light area है, वहाँ पे दोनों साथ में मिलके जाते हैं, दुबारा से इसका दोस्त अंदर जाता है, और संजे जो था, वहीं बाहर रोड पे एक लड़की थी, उसको पैसे दे के उसके private photo मोबाईल में मंगा लेता है, अब इसके थोड़ी देर बाद इसका दोस्त वापिस आता है, यह दोनों उसी एरिया में घूमते हैं, और उसके बाद इसका जो दोस्त होता है, वहाँ से दोस्त निकल जाता इस टाइम करीब 2-3 बज़ रहे थे और यह हॉस्पिटल की तरह बढ़ने लगता है, वहीं दूसी तरफ जो विक्टिम थी, वो भी हॉस्पिटल में आई थी, उनकी 36 आवर की shift चल रही थी, जिसमें continuously limited breaks के साथ 36 आवर तक काम करना होता है, और इस टाइम पर आप घर नहीं जा सकते हैं, उसी हॉस्पिटल में रहना होता है, तो सोना, खाना, पीना, सब कुछ हॉस्पिटल में ही करना होता है, तो लास्ट 36 आवर से हॉस्पिटल में ही थी, रात में करीब 11 बज़े के करीब यह जो विक्टिम थी, इनकी अपने parents से फोन पर बात होती है, उसके थर्ड फ्लोर पे seminar hall में पहुंचते हैं और ये तीनों ही chest medicine department की थे अब इसके बाद ये जो TV पे live match देख रहे थे वो खतम हो जाता है और को और सुमित्रा जो थे वो seminar hall से चले जाते हैं और victim वहीं अपनी study करती हैं इसी seminar hall में रात के 2 बज़ रहे थे स्टाफ जिसका नाम गोलन था वो seminar hall के बगल से गुजरता है और इस time तक जो victim थी वो एक red blanket लेके गदा पड़ा था फ्लोर पे seminar hall के अंदर और उसी के उपर सो रही थी उस time पे जो sleep room था वहाँ पे polysomnography sleep disorder का एक test चल रहा था इसकी वज़े से कहीं और जगा नहीं थी सोने की तो वहीं सो गई थी यह हमेशा अपने साथ एक diary रखती थी और सोने से पहले लिखती थी उसमें तो उस दिन भी इनके पास एक diary थी और उस दिन भी इन्होंने लिखा था इस diary में अपने future के plans वगरा लिखती थी जैसे आरजीकल college से इन्हें gold medal अचीव करना है कुछ बड़े hospitals के नाम लखे थे और उसमें लिखा था कि यहाँ पर आगे चलके इन्होंने काम करना है तो यहाँ पर यह सो रही थी सेमिनार hall के अंदर और अब time हो चुका था 3.50 मिनट और इस time तक Sanjay Roy जो था वो hospital में पहुँच चुका था CCTV में जब चेक किया गया था तो इसी particular time पे यह hospital की main gate से entry करते वो दिखता है अब इसके बाद यह पूरे hospital में अपना शिकार ढूंडता है ऐसा नहीं कि यह गया था वहाँ पे धोके से मिल गई यह actual में वहाँ पे अलग-अलग operation theater थे test department थे यह वहाँ जाके देखता है कि कहीं कोई female patient हो बिहोश हो तो actual में किसी को ढूंड रहा था कि कोई crime करने के लिए मिल जाए क्योंकि CCTV में देखा गया है कि अलग-अलग room में जा जाके यह देख रहा था और फिर 4 बच के 3 मिनट पे 3rd floor पे पहुंचता है और seminar hall में घुच जाता है यह इसकी original pick है CCTV से निकली हुई जब यह seminar hall में घुच रहा था तो इसके गले के अंदर एक Bluetooth earpiece था और इसी Bluetooth device के वैसे आगे चलके पकड़ा जाएगा अभी आएगा आगे seminar hall में पहुचने के बाद यह वहाँ victim को देखता है और फिर attack कर देता है गला दबाता है, काफी जादा मारता है victim बहुत जादा struggle करती है 4 बच के 3 मिनट पे seminar hall में घुसा था और post-mortem में 4 बच के 15 मिनट के बाद का time mention था death का तो इसका मतलब है कि काफी देड तक struggle हुआ था और seminar hall जो था वहाँ पे speeches वगरा दी जाती थी और sound proofing थी वहाँ पे तो इसकी वज़े से जो भी हला हो रहा था वो बहार आवाज नहीं जा पा रही था बाकी जो details है वो आपको पता है तो उसकी details में में नहीं जाओंगा लेकिन इसने अपनी सारी limit तोड़ दी थी और ये crime करने के बाद करीब 4 बच के 40 मिनट पे seminar hall से बाहर निकलता है करीब 37 मिनट तक seminar hall में रहता है और यहाँ से निकलने के बाद जो वही hospital campus के अंदर जो barrack थी जो इसको मिली हुई थी बड़े आराम से जाके वहीं पे सो जाता है कहीं पे भागता नहीं है कोई इसके दिमाग में tension नहीं थी अब इसके बाद सुबह होती है और औरोको जो था वो इस seminar hall में जाता है और जैसे ही वो जाता है वहाँ से बहुत जादा चीकता है और वहाँ से निकलने के बाद वो सब को पूरिश सिचुएशन बताता है बॉड़ी पे आधे कपड़े पड़े हुए थे मूँ पे चोट थी चश्मा तूटा हुआ था आँखों से खून आ रहा था पूरी बॉड़ी पे चोट थी और ये सब पता चलने के बाद एक घंटे यानि छे से साथ साथ बज़े के बीच में बहुत ही जादा भीड इखटी हो जाती है सेमिनार हॉल में लोग जूते वगरा पहन के काफी जादा घुश जाते हैं और राइट अवे पुलिस को कंप्लेइन करने की वजाए पहले वो खुद सेमिनार हॉल में जाके देखते हैं और इस चीज को लेके बहुत जादा क्रिटेसाइस किया इनको कि पहले इनको पुलिस को जाके इंस्टेंट बताना था विक्टम की मदर फोन उठाती है और उनसे कहते हैं कि आपकी बेटे की तवियत खराब है आप कॉलिज आ जाईए और इसके लाबा और कुछ नहीं कहते हैं और फोन काट देते हैं अब ये सारी चीज़ सुनके विक्टम के घरवाले दुबारा कॉल करते हैं कि क्या हुआ दुबारा से फोन मिलाते हैं तो पैरेंट्स के अकॉर्डिंग असिस्टेंट सुप्रिटेंडन ने कहा कि आपकी लड़की ने सुख्रे कर लिया है और ये सारी चीज़ सुनते ही घरवालों के होश उड़ जाते हैं अब सेम टाइम पे करीब 12 बजे पैरेंट्स जो थे वो भी कॉलेज पहुँच जाते हैं और पैरेंट्स जो थे वो पहुँचते ही कहते हैं कि उनको अपनी बेटी से मिलना है लेकिन उनको मिलने नहीं दिया जाता है तीन घंटे तक वो कॉंटिनुस्री ट्राय करते हैं यो अपनी बेटी को एक बार देख लें लेकिन उनको नहीं मिलने दिया जाता है इसके बाद तीन बज़ के तीस मिनिट पे पैरेंट्स को उनकी बेटी की बाड़ी दिखाई जाती है और पैरेंट्स देखते ही कहते हैं कि यह कोई स्टाइड नहीं है आप किसी बात कर रहे हो यह तो किसी ने मारा है अब यहां से बात फैलने लगती है और जितने भी डॉक्टर्स थे वो सब काम वगएरा छोड़के खटा होना स्टार्ट हो जाते हैं बहुत ही गुसे में थे सारे लोग क्योंकि एक on duty डॉक्टर के साथ इतनी बड़ी चीज हो गई थी अब शाम के छे बचते बचते जो बॉड़ी थी उसको अटॉपसी के लिए बेज दिया जाता है और इस टाइम पर विक्टिम की जो दोस्त थी वह बहुत समझदारी यह उस अटॉपसी की ओरिजिनल कॉपी है आप पॉस करके पढ़ लेना इतना टाइम हो चुका था लेकिन किसी ने भी FIR दर्ज नहीं की थी और बिना FIR दर्ज हुए ही पोस्त मॉटम तक कर दिया जाता है बोडी का यह पोस्त मॉटम की कॉपी है यह रिपोर्ट आते ही कहने लगे कि यह रिप है हाला कि आगे चलके यह चीज थी यह गलत निकलती है इसमें और भी बहुत सारे सबसेंस थे इस पूरे सिच्वेशन को जिस तरीके से हैंडिल किया जा रहा था वो डॉक्टर देख रहे थे और उनको शक हो रहा था कि इसमें कोई गहरी साजिश है यह सारी के सारी चीज़ों को छुपाया जा रहा है और जिस तरीके से किया जा रहा है वो सही नहीं है सारी चीज़े हो चुकी थी पोस्टम वगएरा तक हो गया था लेकिन किसी ने भी F.I.R. नहीं कराई थी फिर विक्टिम के जो फादर थे उन्होंने जाके F.I.R. लिख गुसे में थे और गवर्मेंट को समझ में आ गया था कि अब यह जो सारी चीज़ें उनके कंट्रोल से बाहर हो जाएंगी अगर सही तरीके से इसको हैंडिल नहीं करेंगे तो पुलिस डिपार्टमेंट को तुरन बता दिया जाता है कि कैसे भी करके जो एक्क्यूज है उस उसके अंदर कैमरा नहीं था लेकिन सेमिनार हॉल की जो लॉबी थी उसकी एंट्री और एक्जिट दोने जागा पर कैमरा था और पुलिस जो थी वह तीन मजे के बाद से कौन-कौन सेमिनार हॉल के अंदर आया कौन-कौन बाहर गया सब को देखना स्टार्ट करती है और उ सेमिनार के अंदर बिताने के बाद जब एक्जिट कर रहा था तो इसके गले के अंदर जो एंट्री करते समय ब्लूटूथ एयरपीस था वो निकलते समय था ही नहीं तो इसकी वज़े से इसके उपर डाउट होता है और पुलिस जो है वो इसके बैरक में पहुंचती है इस इसने जो कपड़े थे उनको धो के चेंज कर दिया था बाकी अराम से वहाँ पे सो रहा था और पुलिस जब ब्लूटूथ एयरपीस को इसके मोबाइल के पास ले गई तो वो इससे करेक्ट हो जाता है तो यहां से इसको उठा के इससे पूछता शुरू होती है और यह सार सेमिनर हॉल में तो इसको लेके लोग और गुस्सा हो जाते और 11 अगस तक छोटे-छोटे स्केल पे इन सारी चीजों को लेकर डॉक्टर जो थे वह प्रोटेस्ट करना है स्टार्ट कर देते है और प्रिंसिपल का रेजिगनेशन मांगना भी स्टार्ट होता है कि इनका जर कि यह जो एविडेंस है जानपूच के मिटाये जा रहे हैं आज इकर कॉलिज के अंदर सारी चीज़ सही से नहीं हो रही है जरूर इसमें कुछ दिक्कत है और इसमें सबसे ज़्यादा है कि एक तरफ इतना बड़ा केस हो गया था उसी टाइम पे सेम फ्लोर पे सेमिनार और इसके अगले एतना ज़ादा प्रेशर गवर्मेंट और फिर्स प्रिस पर मेंए कर देता है लेकिन उसका रेजॉस क्वर्डूप करने चैनल ना च..? लिंक पे मैंने High Court के order की copy लगाई है, आप जिरूर एक बार देखेगा, High Court ने कहा कि Principal ने resignation मारा था, दो option थे, या तो आप reject कर देते या accept कर देते, इन दोनों option के अलावा आपने transfer क्यों किया, यह जिए आपको High Court के judgment के 10th page के 23rd point पे यह चीज मिल जाएगी, High Court ने बहुत language का use करके, government को बहुत जादा फटकार लगाई, line by line गलतियां बताइए इस पूरी situation में, कि Principal ने जिस तरीके से situation को handle किया, उसको सजा देने की बजाए, उसको promotion दिया जा रहा है, उसको और अच्छे medical college में भेजा जा रहा है, और इसके साथ साथ एक चीज और बोली High Court ने, कि authority जो थी, वो victim की family के साथ नहीं खड़ी थी, और फिर इन सारी चीज़ों को देखते हुए, यह जो case था, यानि के, writ petition 332 of 2024, इसको 13 अगस्त को, CBI को transfer कर दिया जाता है, अभी जो situation थी, यहाँ पे भी protest ऐसा था, कि government के control में था, लेकिन इसके अगले दिन, यानि के 14 अगस्त करना था, woman safety को लेके, इन साफ मिले, victim को, इन सारी चीज़ों को लेके, एक protest करना था, अब यह एक ऐसा protest बन गागी, यहाँ पे काफी भीडी खटा हो गई, और यह वो time था, जब college के अंदर से बात निकल के, अब पूरे कोलकता और इंडिया के अंदर पहुंच गई थी, औ उन्होंने मांगी थी, प्रोटेस्ट के टाइम पे, अब जब यह प्रोटेस्ट चल रहा था, और आउट अफ कंट्रोल हो रहा था, और दिक्कते गवर्मेंट के लिए चालू हो रही थी, तो साथ से आठ हजार अन्नोन लोग, बैरिकेटिंग मगरा तोड के, और आर्जिक अन्नोन लोग थे, यह थर्ड फ्रोर पे भी घुसने का ट्राइ करते हैं, जहां यह क्राइम हुआ था, पुलिस भी कुछ नहीं कर पाती है, पुलिस कुछ करने की बजाए टॉलेट में छुप जाती है, यह देखे, इस तरीके से यह हाल कर दिया था इन लोगोंने, अब ब लिंक TNC से निकले, पहली फोटो सौमिक दास्ट, यह सुकांता सेंच शर्मा, लोकल TNC लीडर है, उनके लिए काम करता था, तेकि TNC ने इस पर क्लारिफिकेशन दिया कि सपोर्टर तो ऐसे कोई भी हो सकता है, इसमें हमारा कोई लिंक नहीं है, दूसरी फोटो में TNC से निकला, तो यहां से भीड और गुस्सा हो गई, कि 100-200 लोग नहीं थे, कई हजार लोग थे, well coordinated तरीके से एक ही जगा पे, एक ही टाइम पे, step by step, seminar hall की तरफ कैसे पहुँच गए थे, अब देखिए यह जो पूरे प्रोटेस्ट चल रहे थे, पूरी situation जो चल रही थी इसमें अब आपका एक question यह होगा, कि 24 घंटे के अंदर जिसने crime किया, उसको पकड़ लिया, जो case है वो भी CBI को transfer कर दिया गया, तो यह protest हो क्यों रहे हैं, तो देखिए यह जो hospital है, इसकी पूरानी history है, उसकी वज़ा से जो लोग हैं, जो students हैं, जो doctors हैं, वो इस incident में पू सुमित्रा विश्वास नाम का एक लड़का रहता था, उसने August के मन में अपने parents को बताया था कि आरजिकर होस्पिटल जो है, यहां पर सारी चीज़े सही नहीं चल रही है, यहां पर कुछ गलत काम होते हैं, और इसके कुछ दिन बाद, 25th of August 2021 को आरजिकर कॉलेज में सुमि पुलिस आई थी, कुछ investigation की थी, और उन्होंने अपनी report में कह दिया था कि यह case है, और जैसे ही वो यह कहते हैं, माबाब साफ मना कर देते हैं, कि लड़का खुश था, कोई दिक्कत रही थी, यह कोई case नहीं है, बलकि मुल्कि मुल्कि आ गया है, सौमित्रा के माबाब थे गवर्मेंट को multiple letter लिखते हैं, कि आरजीकर कॉलिज जो है, वहाँ पे कुछ गर्बर चल रही है, उनका बेटा ऐसा नहीं कर सकता, कुछ करिए इसको लेकर, और जब कुछ नहीं होता है, तो माबाब कोर्ट में चले जाते हैं, और कोर्ट जो है, उस सारी चीज़ देखता ह उसके बाद CBI तो नहीं, लेकिन CID की जान शुरू करवा दी जाती है, दो तिन साल तक investigation चलती है, और इस investigation में कई students और सौमित्रा के जो friend थे, उन्होंने अपने बयान में बोला कि, आरजीकर कॉलिज की union के कुछ powerful लोग यहाँ पे पावरफिका काम करते हैं, इस चीज के ब इमेज से इनको replace कर देते हैं, और कई बार जब कोई available नहीं होता है, तो आरजीकर हॉस्पिटल के अंदर कोई fresh female dead body आई हुई होती है, तो यह उसको use करके film बनाते हैं और उसको बेचते हैं, और उस time भी इसी आरजीकर हॉस्पिटल के अंदर seminar hall और room number 15 का नाम आया था, और के video बना ली थी, और circulate कराना start कर दिया था, स्वामित्रा इस चीज को लेके लड़ने चले गए, और फिर same week में room number 15 में यह से लटके हुए मिले, और जब इन सारी चीजों को लेके investigation चल रही थी, तो एक room ऐसा भी मिला था, चाहां पे tripod और light reflector जो होता है, वो भी CID को मिला आज की date में तो यह फिर भी normal है, लेकिन 2001 में यह मिलना normal नहीं था, तो इसको लेके भी बहुत कुछ हुआ था, लेकिन इस case में भी कोई पकड़ा नहीं गया, और यह भी CID केस रहा, इसलिए आज की date में भी RGC College के students है, वो इसकी detail inquiry करवाना चाहते हैं, क्योंकि इस case को भी side से जोड़ दिया गया, और RGC College की history रही है, केसों को side में जोड़ने की, 2003 में अरजित दर्ता, हर कोई शौक हो गया था, कि इनकी जान कैसे चली गई, बाद में पता चला, इन्होंने side कर लिया, ऐसे ही 2016 में RGC Hospital की department head, Gotham Pal की body मिली, उनका भी बतायागा कि उन्होंने side कर ल अभी आज की date की बात करूँ, तो CBI ने अपनी progress report जो है, वो submit कर दी है Supreme Court में, Supreme Court ने कड़ी फटकार लगाई है, इसमें एक आ गया है कि crime scene से छेड़ चाड़ हुई है, तो actual में हुआ क्या है, ये तो time आने पर सामने आएगा, लेकिन देश के अंदर इसकी वज़े से, जग जो parents हैं, उन्होंने interview दिया, आप पढ़ोगे तो, आप सोच भी नहीं सकते कितना गलत उस family के साथ हुआ है, victim के साथ इस accused Sanjay Raya ने बहुत जादा दरन्दगी करी है, मैंने जान पूच कि इस video में उसको add नहीं किया, क्योंकि ना मैं बता पाऊंगा और ना आप सुन पाऊं झाल